कैसे हो सब लोग दोस्तों? आज क्या करना है, वो भाव है ना भोसड़ी का, उसकी माँ चोदनी आज, ठीक है। वैसे तो हम लोग माँ बहन को कम ही गाली देते हैं, लेकिन जो दूसरों की माँ बहन की रिस्पेक्ट नहीं करता तो उसकी माँ बहन की इज्जत भी हम लोग नहीं करते। उसकी बहन का भोसड़ा, उसकी माँ की चूत, सब हमने पेला, ठीक है। HindustaniBhau ने पास्ट में चाहे जो भी किया सब कुछ ठीक था, चल रहा था, लेकिन उसने गलत बंदे को चुन लिया। क्या बोला उसने? पठान मूवी, पठान मूवी को बॉयकॉट करने का, पठान मूवी को बॉयकॉट करना है करो भोसड़ी को, काहे को स्टोरी पोस्ट किया तुमने? Shahrukhkhan का इस बंदे को तो बीच में नहीं लाना चाहिए था भाई। दिखाता हूँ आप लोगों को क्या स्टोरी पोस्ट की थी इसने।
जैसे कि आप सबको पता है कि Shahrukhkhan की पठान मूवी आ रही है जिसका ट्रेलर लॉन्च हो चुका है। हमें ट्रेलर नहीं देखना है, सिर्फ और सिर्फ डिसलाइक बटन को दबाकर वापस आ जाना है। बोलिए जय श्री राम।
भगवान क्या कहते हैं, किसी भी धर्म किसी भी इंसान से नफरत मत करो, और ये लोग वही कर रहे हैं। भगवान के नाम पे रिलीजियस हेट स्प्रेड कर रहे हैं, कम्युनलिज्म फैला रहे हैं हिंदुस्तान के अंदर। HindustaniBhau बोलता है अपने आप को, ये हिंदुस्तानी लगाकर हिंदुस्तान की भी बेइज्जती कर रहा है। ये मादर चोद भोसड़ी का Shahrukhkhan की पठान मूवी बॉयकॉट करने के लिए बोल रहा है। सबसे ज़्यादा तो ये नीच भक्त भोसड़ी के पढ़े लिखे बिल्कुल नहीं, इनके अंदर दिमाग नहीं है, स्कूल के पीछे से कभी नहीं निकले ये भोसड़ी के। पठान मूवी जो अभी तक एग्जिस्ट ही नहीं करती, इस मूवी की प्लानिंग चल रही है सिर्फ, ना कोई अनाउंसमेंट, ना कोई पोस्टर, ना कोई ट्रेलर, और ये जाके वो फेक ट्रेलर, फैनमेड ट्रेलर को जाके डिसलाइक कर रहे हैं और आके खुश हो रहे हैं, नारे लगा रहे हैं, हमने पठान मूवी का ट्रेलर बॉयकॉट किया, हमने पठान मूवी का ट्रेलर बॉयकॉट किया, हमने पठान को डिसलाइक दिया। भोसड़ी को किसी भी ट्रेलर को डिसलाइक दे रहे हो तुम लोग, उससे अच्छा है कि तुम लोग जो सेल्फ मेड स्टार हैं उनके ट्रेलर को जाके लाइक करो। हाँ, उनके ट्रेलर को जाके लाइक करो तुम लोग। सड़क टू का ट्रेलर डिसलाइक किया, बहुत बढ़िया, बारह मिलियन डिसलाइक है, बहुत अच्छा काम किया। खुदा हाफिज के ट्रेलर पे कितने लाइक हैं? सात लाख बयासी हज़ार। ऐसे तुम आउटसाइडर को सपोर्ट करोगे, ये भोसड़ी के कुछ नहीं है, ये सिर्फ जाके हेट स्प्रेड करते हैं, लोगों को गाली देते हैं। और ये HindustaniBhau, तेरी औकात बताता हूँ मैं, तू किसको टारगेट किया? Shahrukhkhan को। हाँ, भोसड़ी के भाऊ, तेरी बहन का भोसड़ा, जो चीज़ें तेरे डेली यूज़ में आती है ना, उन कंपनीज का वो Shahrukhkhan ब्रांड एम्बेसडर है। तू जिस कंपनी की सिम यूज़ करता है ना, उसका ब्रांड एम्बेसडर है वो। जिस कंपनी का तू फ़ोन यूज़ करता है, उस कंपनी का वो ब्रांड एम्बेसडर है। जो कार तू यूज़ करता है ना, वो सेकंड हैंड कार, वो बेल्ट खींच के बैठता है ना तू, उस कंपनी का वो ब्रांड एम्बेसडर है। और जिस कंट्री में तू जाना चाहता है ना भोसड़ी के, उस कंट्री का भी वो ब्रांड एम्बेसडर है। तो ये देख तेरी औकात क्या है, लवड़े की दवाई, भोसड़ी के झांट के बाल। और भोसड़ी के अभी तो सिर्फ तेरा इंस्टाग्राम अकाउंट गया, अगर आगे तूने उस बंदे को कुछ बोला तो तेरा यूट्यूब से लेके ट्विटर, फेसबुक सारे के सारे अकाउंट खत्म हो जाएंगे, समझा ना। जो तेरा धंधा चल रहा है ना, तो तेरे अकाउंट से चल रहा है, समझा भोसड़ी के। तो शांति से कट ले और आराम से ज़िंदगी बसर कर, उस बंदे को टारगेट मत कर, वरना नतीजा तेरे सामने है, आगे तुझे बहुत कुछ झेलना पड़ेगा, समझा। और वो भोसड़ा महारानी की वो चूतिया की टट्टी वीडियो पोस्ट करके कमेंट ऑफ कर गई, दम नहीं है ना कमेंट झेलने का, कमेंट झेलने का दम नहीं है बहनचोद।
पीछे पीछे से उंगली करते हो तुम लोग, सामने से आके वार करो ना भोसड़ी को, सामने से आके वार करो। और भोसड़ी के तू बिग बॉस में गया, सलमान खान से मिला तो अपने आप को बहुत बड़ा सेलिब्रिटी समझने लगा। हाँ मादर चोद, बिग बॉस वाले को हर बार एक चूतिया चाहिए, गंडी चाहिए जो सबसे गांड मारा सके, बिग बॉस कंटेस्टेंट को खुश रख सके, इसीलिए वो उन उन लोगों ने तुझे बुलाया था, समझा मादर चोद। और रही सुशांत के लिए जस्टिस की बात, तब से कहाँ गांड मारा रहा था भोसड़ी की, या अपनी बहन को अपने आप ही चोद रहा था? मजे लिए होंगे तूने अपनी बहन को चोद करी, तेरा तो घर घर में चल रहा है सब कुछ। खैर, एक बार भी तू सुशांत की फैमिली से मिला? नहीं मिला। सुशांत की डेथ हो गई, तूने एफआईआर फाइल की? नहीं की। अब आके भोसड़ी के यहाँ अंडे छिल रहा है बैठ के। हाँ, सुशांत के लिए जस्टिस, सुशांत के लिए जस्टिस, बॉयकॉट करो पठान को, सुशांत के लिए जस्टिस है ये। हैं भोसड़ी को जो आउटसाइडर है उनको सपोर्ट करो, जो आउटसाइडर है उनको सपोर्ट करो, ना कि ये हेट स्प्रेड करो इंडस्ट्री के अंदर, समझे ना। और हम सभी लोग जानते हैं तुम्हारा ये चुदना चुदाना रंडी रोना भी ज़्यादा दिन से स्टार्ट नहीं हुआ है, कुछ ही सालों से 2014 के बाद से स्टार्ट हुआ है। ये बहुत खतरनाक चीज़ है दोस्तों, बीजेपी के कार्यकर्ता के वर्ड हैं। हाँ सुनते हो तुम लोग, सुनो। मैं बीजेपी का कार्यकर्ता हूँ, हमारे मीटिंग्स में बस एसआरके को गिराने की बात होती है, उसके खिलाफ झूठे न्यूज़ बनाने की काम बीजेपी करती है। वो एसआरके से बहुत नफरत करती है क्योंकि वो मुस्लिम है और इंडिया की शान है, और बीजेपी वालों को ये बात हजम नहीं होती कि भारत की शान एक मुसलमान है ना कि एक हिंदू है, इसलिए वो प्रोपेगेंडा चलाते हैं। टीवी चैनल्स को भी हमारे दिल्ली ब्रांच में से 10 करोड़ रुपए दिए गए हैं फेक न्यूज़ बताने के लिए एसआरके के खिलाफ। मैं एक सच्चा हिंदू हूँ और जातिवाद नहीं करता, इसलिए सोचा सब कुछ बोल दूँ, पर बीजेपी के साथ बस इसलिए हूँ कि वो विकास करेगी। मैं खुद मानता हूँ Shahrukhkhan हमारे देश की शान है, Shahrukhkhan भारत की शान है। भोसड़ी वाले को ये नहीं पता कि इंडस्ट्री का सबसे बड़ा आउटसाइडर कौन है, Shahrukhkhan है, है ना? नहीं पता होगा इन लोगों को ये। दुनिया का सबसे बड़ा मूवी स्टार कौन है ये भी नहीं पता होगा, Shahrukhkhan है। लेकिन उसको क्यों सपोर्ट नहीं करते? क्योंकि वो खान है भाई, वो खान है इसलिए उसको सपोर्ट नहीं करते। दुनिया का सबसे बड़ा मूवी स्टार एक हिंदुस्तानी है भाई, हिंदुस्तानी एक्टर दुनिया का सबसे बड़ा मूवी स्टार है। ये हमारे भारत की शान है भाई, हमारे भारत की शान है ये बंदा। और दोस्तों एक अवार्ड है, brand loyalty legendary award by the government of Malaysia. दुनिया में सिर्फ छः लोगों को मिला हुआ है, बताता हूँ किस किस को। Shahrukhkhan, हाँ Shahrukhkhan, नाम सुनते उल्टी आ गई होगी लोगों को, हाँ नाम सुनते ही। Ratan Tata, Nelson Mandela, Mark Zuckerberg, Steve Jobs और लास्ट है दोस्तों एम स्चुमेचर। नाम भी अजीब सा है, खैर लिया भी नहीं जा रहा ढंग से। ये सिर्फ वो छह बंदे हैं जिनको ये अवार्ड मिला हुआ है। Shahrukhkhan को ये अवार्ड मिला हुआ है भाई, बॉलीवुड हिंदुस्तान नाम रोशन कर रहा है बंदा, लेकिन उसको रिस्पेक्ट नहीं मिलती क्योंकि वो खान है। वो खन्ना, कपूर, कुछ भी होता ना तो वो भाई भगवान के लेवल पे बैठा होता है, सच में गॉड मानते लोग उसको, पूजा करते, लेकिन वो एक खान है तो उसको लोग मानते नहीं है सिर्फ उसके नाम की वजह से। ये हेट करना बंद कर दो भाई। और ये चूतिया भाव, लवड़े का भाव, भोसड़ी का, सारे अकाउंट खोएगा अपने धीरे धीरे। अभी तो इतना ही हुआ है, सब कुछ होगा। अभी माफ़ी भी मांगेगा ये, माफ़ी भी मांगेगा, अभी टेंशन नहीं लेने का, सब कुछ होगा अभी धीरे धीरे। तो भाई लोगों वीडियो अभी तक इतनी ही बस। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को शेयर करना। बाय।